नमस्कार, मैं डॉक्टर आलोक चांटिया। एक संकल्प पत्र राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए जाने को लेकर आपके साथ हूँ। आज 8 जनवरी है और जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि भारतीय संदर्भ में जब संसद में कोई कानून बनता है तो पहले वह लोकसभा में जाता है, वहाँ से जब उस पर सहमति बन जाती है तो वह राज्यसभा में जाता है और उसके बाद वह राष्ट्रपति के पास हस्ताक्षर के लिए भेज दिया जाता है और एक कानून बन जाता है। फिर वह कानून सामान्य तरीके से भारतीय जनमानस के जीवन को अभिप्रेत होता हुआ लागू हो जाता है। हम सभी जानते हैं कि ज़्यादातर हम भारतीय साल भर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाए जाने वाले तरह तरह के मानवाधिकार दिवस, एचआईवी दिवस, जागरूकता दिवस, साक्षरता दिवस आदि मनाते हैं। इसी क्रम में 10 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। लेकिन भारतीय संदर्भ में सबसे पहली बार मानवाधिकार से संबंधित मानवाधिकार अधिनियम उन्नीस सौ तिरानबे में बना था, लेकिन उस समय इसको अध्यादेश बनाकर लागू कर दिया गया था। आप सभी जानते हैं कि अध्यादेश एक आपात स्थिति में एक ऐसा दस्तावेज होता है जिसके आधार पर किसी कानून को लागू किया जाता है, लेकिन वह कानून का स्थायी रूप तभी ले पाता है जब उसको सदन में रखा जाए और उस पर राष्ट्रपति हस्ताक्षर कर दें। तो जो मानवाधिकार अधिनियम उन्नीस सौ तिरानबे है, उस पर हस्ताक्षर भारत के राष्ट्रपति द्वारा 8 जनवरी उन्नीस सौ चौरानबे को किया गया था। तो कहने का तात्पर्य यह है कि 8 जनवरी उन्नीस सौ चौरानबे से ही वह कानून मानवाधिकार अधिनियम प्रभावी हुआ था। इसलिए यह हम सभी भारतीयों का कर्तव्य है कि 8 जनवरी को हम राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में संकल्प लें और राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के पीछे जो दर्शन है कि देश में मानवाधिकार से संबंधित जितने भी कानून बनाए जा रहे हैं, या आप ऐसे कहें कि जो भी कानून बन रहे हैं वह अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए ही बनाए जाते हैं। हो सकता है वह कानून किसी वर्ग विशेष के लिए हो, हो सकता है वह सामान्य कानून हो, लेकिन वह किसी के अधिकार को ही सुनिश्चित करता है। तो 8 जनवरी एक ऐसा दिन है जब प्रत्येक भारतीय के पास यह सोचने का समय होता है कि मानवाधिकार जो एक लोकप्रिय मुहावरा बन चुका है वह है क्या, और उस मानवाधिकार के अंतर्गत हम किस तरीके से अपने अधिकारों को सुनिश्चित कर सकते हैं। जहां पर भी मानवाधिकार शब्द आएगा तो कानून स्वतः ही लागू दिखाई देगा, क्योंकि मानवाधिकार का अर्थ ही यह है कि जिन अधिकारों को आप अपने से दूर पाते हैं, अपने को वंचित हुआ पाते हैं, उन अधिकारों को प्राप्त करने की विधिक तरीके से चेष्टा करें, प्रयास करें। इसीलिए अखिल भारतीय अधिकार संगठन ने 8 जनवरी को राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए जाने के संकल्प के लिए भारत सरकार को प्रस्तावना भेजा, राज्य सरकार को प्रस्तावना भेजा और राष्ट्रीय मानवाधिकार को इसके प्रति सूचित किया तथा देश के करीब 20 राज्यों के राज्य मानवाधिकार आयोगों के चेयरमैन, संबंधित कुलसचिवों को सूचित करके यह प्रार्थना किया कि वास्तव में यदि मानवाधिकार की स्थापना होनी है तो राष्ट्र का जो मानवाधिकार अधिनियम है उससे संबंधित एक दिवस मनाया जाना चाहिए। और मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि भारत सरकार के माध्यम से मुझे यानी अखिल भारतीय अधिकार संगठन को यह सूचित भी किया गया है कि इस पर आवश्यक कार्रवाई के लिए इसे प्रेषित कर दिया गया है। लेकिन सरकारी स्तर पर केवल बात करने का कोई मतलब नहीं, जब तक प्रत्येक भारतीय 8 जनवरी को राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए जाने का संकल्प न ले, उस दिन वह चेतनाशील होकर देश के लोगों के बीच उन कानूनों को, उन अधिकारों को जागरूकता के आधार पर चलाने का प्रयास न करे, जिसके आधार पर प्रत्येक व्यक्ति संवेदनशील बने और अपने अधिकारों से आच्छादित हो। इसीलिए इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि प्रत्येक वर्ष 8 जनवरी को राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाए जाने का संकल्प लें, ताकि भारत भी एक मानवाधिकार से आच्छादित जागरूक देश बन सके। नमस्कार, जय हिंद।